पढ़ो सभी कोरोना से डरो नहीं पढ़ना लिखना है सबको आगे बढ़ना है सबको देखते हैं देखे पूजा समय मतुरा मंदिरों मध्य जाना नाना वाद्यों मधूर स्वर की मुगदता को बढ़ाना किवा लेके रुचिर तरु के श्रब्दकारी फलों को धीरे धीरे मधूर रहो से मुगद हो हो बजाना राधा जी कहती है कि कब तुम्हे जाना है जब वहाँ पे पूजा का समय हो मतुरा में पूजा का समय हो तो देखी पूजा समय मतूरा मंदिरों मध जाना जब पूजा का समय हो तब तुम मंदिर के मध जाना मंदिर के बीच में जाना नाना वाद्यों मधूर स्वर की मुगदता को बढ़ाना और पवन का एक कार्य है कि अगर अनुकूल हवा बहेगी तो ध्वनी अच्छी निकलती है और अगर प्रतिकूल हवा बहेगी तो जो भी शंगीत के स्वर निकलेंगे वो अच्छे नहीं निकलेंगे नाना वाद्यों मधूर स्वर की मुगदता को बढ़ाना जो विभिन प्रकार के वाद्य यंत्र होंगे उसमें अपनी स्वर को डाल करके उसकी मुगदता को उसको मुगद करने वाले जो स्वर मधूर स्वर हैं उसको तुम्हें बढ़ाना होगा किवा लेकी रुचिर तर्व के शब्दकारी फलों को जो रुचिर तर्व होंगे जो सुंदर तर्व होंगे तुम्हारे मन के अनुरूप जो तर्व होंगे वरिक्ष होंगे उनके शब्दकारी फल यानि सब्दरूपी फलों को ले करके धीरे धीरे मधूर रव से मुग्द ह वहो बजाना उसमें तुम अपनी मधूरता डाल करके उसको उसके जो ध्वन होगी उसको और बढ़ा देना मधूर बनाता है उनका सरीर कैसा है स्यामल है तुम जा करके देखोगी कि उनका सरीर स्यामल है और जिस प्रकार से नीला फूल होता है सुंदर फूल होता है कमल का नी आत्मने शरीर की स्यामता उसी प्रकार के वो सामलेपन लिया हुआ उनका शरीर है पीला प्यारा वसन कट में पहनते हैं फबीला यानि बहुत सुंदर जो उनका वस्त्र है वो पीला होगा वस्त्र पहनते होंगे अपने कट में पहने होंगे अपने शरीर पे धारण की होंगे पीला वस्त्र छूटी काली अलक मुख की कांती को है बढ़ाती और एक अलक लटकी होगी उनकी बाल की एक छूटी हुई लट लटकी होगी मुख के पास जो उनके मुख की सुंदरता को मुख के सुंदर को और बढ़ा रही होगी सदवस्त्रों में नवलतन की फूटतीसी प्रभा है और ऐसे वस्त्रों पहने होंगे सदवस्त्रों में नवलतन की फूटतीसी प्रभा है उनके सरीर के उपर जो सदवस्त्र है यानि अपनी सरीर के अनुकूल ऐसा वस्त्र धारण किये होंगे कि अलग प्रकार की प्रभा उससे पूट रही होगी प्रकास उससे निकल रहा होगा साचे ढाला सकल वपु है दिव्य सौंदर शाली सत पुष्पोंक सी सुरग उसकी प्राण संपोशी का है दोनों कंधे ब्रिशब वरसे हैं बड़े ही सजीले लंबी बाहे कलब करसी शक्ति की पेटी का हैं आगे राधिका जी बताती है कि कृष्ण के सरीर के एक एक अंग किस प्रकार से हूँगे सांचे ढाला सकल वपु है उनका सारा सरीर जो है सांचा में ढला हुआ है ऐसा प्रतीत होगा तुमें कि हे पवन कि उनका पूरा सरीर सांचे में ढला हुआ है दिब्य सौंदर ये साली कैसा होगा दिब्य सौंदर ये देवताओं के समान सुंदर सरीर वाले होंगे उनमें से सुंदर ये फूप रहा होगा सत पुष्पों सी सुरभी उसकी प्राण संपोसिका है जो उनके सरीर से शुगंध निकल रही होगी जो सुगंधित वायू निकल रही होगी वो सत पुष्पों सी सुरभी यानि सुंदर पूलों से निकलने वाले सुगंध के समान उन दोनों कंधे विरिशब वरसे हैं बड़े ही सजीले और जो दोनों कंधे होंगे क्रिश्ण के वो कैसे होंगे विरिशब वरसे हैं स्रेश्ट साण के समान कंधे वाले बलिश्ट कंधे के समान उनका कंधा होगा दोनों कंदे व्रशब वर से हैं बड़े ही सजीले लंबी बाहें कलब कर सी शक्ति की पेटिका है और जो उनकी दोनों लंबी बाहें होंगी बाहें लंबी होंगी और कैसी होगी कलब कर जो हाथी की सून होता है हाथी के सून के समान वो मजबूत हाथी का जो सून होता है बहुत मजबूत होता है उस सून के माध्यम से ही वो सारा क्रिया व्यापार अपने सरीर के लिए करता है चाहें भोजन का डाल तोड़ना हो या कुछ और कार्य करना हूँ सून के माध्यन चाही करता है तो कह रहे हाथी के जैसी हाथी की जैसी सून के समान उनका शक्ती धारन करने वाली दो लंबी बाहें होंगी राजाओंशाशाशिर्पर लसाशदिब्ब्ब आपीड होगा, राजाओंशाशाशिर्पर राजा के समान उनके सिर पर मुकुट आपीड नगैं, दिब्ब्ब्बमुकुट होगा कि जैसा आभा फिकने वाला होगा शोभा होगी उभै सुरुत में स्वर्ण के कुंडलों की और दोनों कान में जो कुंडल होंगे वो सोने के जो कुंडल होंगे उभै सुरुती दोनों कान में वो शोभा बढ़ाने वाली होगी नाना रतना कलित भुज में मन्जु के यूर होंगे और अनेक रतनों से जटित जो अपनी भुजाओं में भुजबंद पहनते हैं वो बहुत ही सुन्दर होंगे मन्जु के यूर भुजबंद यानि विभिन प्रकार के रतनों से जटित वो भुजबंद पहने होंगे मोती माला लसित उनका कमबुसा कंठ होगा और जो उनका कंठ होगा वो संख के समान सुन्दर होगा और उसमें मोतीयों की माला से लसित होगा मोतियों की माला उसमें पहने होंगे जो संख की बनावट होती है उस गर्दन को बहुत ही सुंदर कहा जाता है तो राधिका जी बताती है कृष्ण की गर्दन उस संख जैसी सुंदर है संख के समान सुंदर है और उसमें मोती उसकी सुंदरता को मोती की माला उसकी सुंदरता क और बढ़ा रहा होगा आगे देखिए अगले चंद में तेरे में है न यह गुण जो तू ब्याथाएं सुनाए ब्यापारों को प्रखरमती और युक्तियों से चलाना बैठे जो हूं निज सदन में मेंग सी कांती वाले तो चित्रों को इस भवन में ध्यान से देख जाना इस चंद में राधिका जी उनकी जब स्दन करके उस चित्र को देखें ऐसे हिलाना तुम आशा है यूँ सुरत उनको हो सकेगी हमारी ये निसंदे आशा है कि उनको जब वो बिरह भी धुरा चित्र देखेंगे बिरह से तपित उस चित्र को देखेंगे तो निस्चत है ये हमें आशा है कि उनको सुरत ही हमारी होगी यानि उनको हमारी इसमृत हो जाएगी यानि हम लोग का ध्यान आएगा कि ऐसा भी और कोई है जो कोई भी इस सदन में चित्र उद्यान का हो आओ हो प्राणी विपुल उसमें घूमते बावले से तो जाके सन निकट उसके और हिला के उसे भी देवात्मा को सुरति व्रज के व्याकिनों की कराना जो कोई भी इस सदन में चित्र उद्यान का हो बिरा विधुरा का चित्र हो तो ऐसे हिलाना कि उनको हमारी ध्यान आजाए इसके अलावा अगर कोई चित्र उद्यान का दिखाई दे दे यानि उसमें बागीचे का कोई चित्र टंगा हो दिखाई तुम्हें दे दे औहो प्राणी बिपुल उसमें घूमते बावले से और उस उद्यान में प्राणी ऐसे घूम रहे हो जो बावले हो जो पागल हो करके घूम रहे हो तो जाके सन निकट उसके और हिला के उसे भी तुमें करना क्या है उसके सन निकट जाना है और उस उद्यान रूपी चित्र को तुमें इस प्रकार से हिलाना है देवात्मा को सुरति वरज के ब्याकुलों की कराना किसकी सुरति कराना है किसकी याद उनको दिलाना है उस चित्र के हिलने से उन्हें ब्रज के ब्याकुल जो लोग हैं उनके बिरह में जो ब्याकुल गोपियां हैं राधा हैं सायद उस उद्यान का चित्र देखने से ब्र में जो पड़ा हो तो प्यारे के चरण पर ला डाल देना उसी को यो देना ऐ पवन बतला फूल सी एक बाला मलान हो हो कमल पग को चूमना चाहती है कोई प्यारा कुसुम कुमला गेह में जो पड़ा हो इस प्रकार से तुम उस घर में गेह यानि उस घर में देखना कि कोई पुश्प अगर दिखाई दे वो भी कुमलाया हुआ पुश्प मुर्जाया हुआ पुश्प अगर तुम्हें वहाँ कोई दिखाई दे कोई प्यारा कुसुम कुमला गेह में जो पड़ा हो अगर कहीं वो पड़ा हो नीचे तो तुम्हें करना क्या है तो प्यारे के चरण पर ला डाल देना उसी से इससे तुम जाकर के ये बता देना इस क्रिया ब्यापार से ये उनको जतला देना बता देना क्रिश्ण को कि हे क्रिश्ण यो देना एक पवन बतला फूल सी एक बाला है जिस प्रकार से यह फूल कुमला गया है उसी प्रकार से एक फूल जैसी बाली का मलान हो हो कमल पग को च चूमना चाहती है जिस प्रकार से ये कुमलाई हुए पवन है सुन्दर पवन है पुश्प है उसी प्रकार से एक बालिका भी कुमला गई है जो आपके कमल पग को चूमना चाहती है उदास हो गई है और उदास हो हो करके कमल पग को चूमना चाहती है अर्थात आपके बीरह में ब्याकुल है आपके बीरह में तप्त हो रही है एक कृष्ण आप उसको ध्यान करें पवन के इस क्रिया ब्यापार से हो सके तो शायद कृष्ण को हमारी सुरत ही हो जाए हमारी य आठ चंद था दस चंद था जो हम लोग ने पढ़ा चंद पढ़ने के प्रश्चाथ हम लोग एक प्रश्ण अभ्यास करेंगे अच्छे अंक कैसे अरजित आप कर पाते हैं त्यारे बच्चों एक चीज और आपको ध्यान देना है कि मानव संसाधन विकास्ट मंत्राले के द्वारा भारत सरकार द्वारा एक दिख्षा मोबाईल अप्लिकेशन है जो आप उस दिख्षा मोबाईल अप्लिकेशन को आप डाउनलोड करेंगे अब इस्टोर के माध्यम से आप उसको डाउनलोड कर लिजिए और उस एप को डाउनलोड करने के पस्षात जो प्रस्ण है अभ्यास की अन्य गतिविदिया है प्रस्ण का जो अभ्यास है उस एप पे आपको मिलेगा और किसी भी प्रकार का कोई बिन्दू कि संका हो या अस्पष्टता का मामला हो कि ये अस्पष्ट नहीं हो पा रहा है या कुछ और इसमें जानना आप चाहें तो अपने सिक्षक से ये बात बता सकते हैं, पूछ सकते हैं, उनसे चीजें clear कर सकते हैं और उनसे प्रस्न पूछ सकते हैं, इसका हल जान सकते हैं और ये जो वीडियो बन रहा है जो वीडियो आप देखना चाहें इस वीडियो को तो यूट्यूब चैनल पर जा करके आप एक माधिमिक सिक्षा बिभाग उत्तर प्रदेर